बॉलिवुट की पंगा क्वीन कंगनर नौत अक्सरी किसी न किसी वज़े से चर्चा में रहती हैं कभी अपने विवादत बयान के चलते तो कभी फिल्मों के विवाद के चलते कंगना हमेशा सुर्ख्यों में बनी रहती हैं अब कंगनर नौत एक और वज़े से चर्चा में हैं। इस बार उनके चर्चा में रहने की वज़ा बना है उनका पास्पोर्ट। कंगना ने अपना पास्पोर्ट रिन्यू कराने के लिए बंबे हाई कुछ की ओर रुख किया है। कंगना रनौत को महराष्ट सरकार से पंगा लेना भारी पड़ता नजर आ रहा है उन्हें लगातार नईनी मुश्किलों को सामना करना पड़ रहा है अब इस वीच खबर आई है कि पासपोर्ट अथॉर्टीज ने उनका पासपोर्ट रिन्यू करने से इंकार कर दिया है उन्होंने दलील दी है कि कंगना पर देशद्रो का मुकदमा चल रहा है जिसकी वज़े से उनका पासपोर्ट रिन्यू नहीं किया जा सकता इसके बाद कंगना ने एक बार फिर बॉम्बे हाई कोर्ट का दर्वाजा खट-कट आया है क्योंकि देशद्रो केस में बॉम्बे हाई कोर्ट ने उन्हें गरफतार ना करने का आदेश चारी कर रखा है इस केस में उनके साथ उनकी बेहन रंगोली चंदेल भी आरोपी है कंगना का पासपोर्ट सितंबर 2021 में खत्म हो रहा है उन्हें शूट के लिए बुदापैस चाना है और वैसे भी कंगना को अपने काम के सिलसले में विदेश यात्राई करनी पड़ती है ऐसे में बिना पासपोर्ट के वो वीजा के लिए आविदन नहीं दे सकती कंगना ने कोट में कहा कि उन्हें विदेश जाना है ऐसे में कोट उनका पासपोर्ट रिन्यू करने का आदेश अधिकारियों को दे आपको बता दे कंगना के खिलाफ सोचल मीडिया में नफरत फैलाने का केस मुंबई के अधारत में चल रहा है जिसमें Mumbai Police के सामने वो एक बार पेश भी हो चुकी है कोट में Mumbai Police ने कहा था कि वो कंगना के करीब 100 tweets के बारे में पूच्छताच करना चाहते थे लेकिन कंगना से सिर्फ 4-5 post के बारे में ही बात हो सकी ऐसे में वो चाहते हैं कि कंगना को पूछताज के लिए बुलाया जाए कंगना के खिलाफ हिंसा के लिए भढ़काने का एक केस पिछले साल किया गया था जिसके बाद लगातार कई डेट्स पर इसकी सुनवाई हुई है कंगना के साथ उनकी बेहन को भी मुंबाई पुलिस ने कई बार नोटिस भेजा है पूछताज के लिए लेकिन वो अभी तक पेश नहीं हो सकी कंगना के वखीलों का दावा है कि उनके ट्वीट से हिंसा नहीं हुई है इसलिए केस उन्हें परिशान करने के लिए किया गया है कोट में दलीले दी गई है कि आक्टरस के खिलाफ इस केस को अब बंद कर दिया जाए लेकिन कोट उनकी दलीलों से संतुष्ट नहीं है उधर कंगना ने एक बास सुप्रीम कोट में भी कैवियेट दाखिल करके अपील की थी कि उनके खिलाफ महारास्ट में चल रहे सभी मुकदमों को हिमाचल ट्रांसफर कर दिया जाए क्योंकि वहाँ उन्हें नयाए की उम्मीद नहीं है अब देखते हैं कि कंगना का पासपोर्ट रिन्यू होता है या नहीं इस वीडियो में फिलहाल इतना ही एंटर्टीन्मेंट से जुड़ी हर अब्डेट के लिए लोकमत हिंदी के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करे अगर आप इस वीडियो फेस्बुक में देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो करें